नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ziva Study में। तो जो मार्कशीट है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में थोड़ा सा बदलाव हुआ है, वो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। और उससे पहले आपको मैं upword Movement के बारे में बता देता हूं और जो चेक एडमिशन स्टेटस है इसके बारे में बता देता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर जाकर आप सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। उसके बाद फीस जमा करवानी है, फिर आपको वेट करना है। जब भी कॉलेज वाले अप्रूवल कर देंगे, वेरीफाई कर देंगे आपके डॉक्यूमेंट, तो आपको एडमिशन स्टेटस जाकर चेक कर सकते हो, आपका एडमिशन अप्रूव हो जाता है। उसके बाद ही आप upword Movement के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि क्या चेंज हुआ है मार्कशीट से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट है उनमें। तो देखो, पहले क्या जिन्होंने यूजी के यूजी के बेस पर जो फॉर्म फिल किया है उनको क्या पहले केवल फाइनल ईयर की मार्कशीट जमा करवानी थी, यानी फाइनल ईयर की मार्कशीट स्कैन करवानी थी। लेकिन अभी बदलाव कर दिया गया है, इसमें फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और फाइनल ईयर, यानी पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री तीनों की अब मार्कशीट आपको अपलोड करनी होगी, ठीक है। क्यों अगर आप केवल फाइनल ईयर की करते हो तो कॉलेज वाले आपको फिर क्या है अप्रूवल नहीं देंगे और दोबारा डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे आपको। तो उससे अच्छा है कि आप पहले ही क्या तीनों साल की मार्कशीट जमा कर दो, ठीक है। और जिन्होंने पीजी के बेस पर एडमिशन लिया उन्हें पीजी की जो प्रीवियस और फाइनल दोनों की, यानी कि दोनों साल की, यानी फर्स्ट ईयर की और सेकंड ईयर दोनों की आपको मार्कशीट अपलोड करनी है, ठीक है। तो केवल फाइनल ईयर की मार्कशीट से काम नहीं चलेगा, प्रीवियस और फाइनल दोनों की मार्कशीट क्या है आपको अपलोड करनी है। जिन्होंने यूजी से एडमिशन लिया उन्हें तीनों साल की, और जिन्होंने पीजी से एडमिशन लिया उन्हें केवल दोनों साल की मार्कशीट जमा करवानी होगी, यानी अपलोड करनी होगी। बाकी जो पहले क्या रूल था कि फाइनल ईयर की मार्कशीट का रूल था, लेकिन अभी ये चेंज कर दिया है, इसमें आपको तीनों साल की और पीजी के बेस पर एडमिशन लिया तो दोनों साल की आपको मार्कशीट अपलोड करनी होगी। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखें जो भी आगे है क्या है रिपोर्टिंग करने वाला। तो धन्यवाद, बने रहे Ziva Study के साथ। ज़्यादा जानकारी के लिए आप सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।